Hello friends, welcome back to my channel. आज मैं आपके साथ एक बहुत ही अच्छी सी रेसिपी शेयर करने जा रही हूँ। आज मैं आपको बताने जा रही हूँ white sauce pasta की रेसिपी और बहुत ज़्यादा टेस्टी बनने वाली है। अगर आपने मेरी तरीके से बना लिया तो आप हर बार ऐसे ही बना के खाएँगे। इससे पहले मैंने वाइट सॉस कैसे बनाते हैं उसकी रेसिपी दिया है मैंने अपने चैनल पे, तो आप देख सकते हैं। और अभी मैं पूरी रेसिपी यहाँ पे फुल रेसिपी शेयर कर रही हूँ, इसकी बिल्कुल मत कीजिएगा। और इसका जो जितना भी प्रोसेस है मैं पूरा क्लियर करके बताऊंगी सारे टिप्स और ट्रिक्स के साथ। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। वीडियो स्टार्ट करने से पहले आप सभी से रिक्वेस्ट है कि चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर ले ताकि आपको अच्छी अच्छी वीडियो देखने को मिले। White sauce pasta बनाने के लिए यहाँ पे मैंने पेने Pasta लिया है, आप इसको मैक्रोनी के साथ भी बना सकते हैं और ये जो है बहुत ज़्यादा टेस्टी बनता है। सबसे पहले हमें एक बड़ा भगोना लेना है, उसके अंदर पानी लेना है, उसमें एक चम्मच ऑयल डालना है और स्वाद थोड़ा सा नमक डालना है। उसके बाद हम इस पास्ते को इसके अंदर डाल देंगे। एक बात का आपको यहाँ पे ध्यान रखना है कि कभी भी ठंडे पानी में आपको Pasta को नहीं डालना। अगर आपने ठंडे पानी में डाला तो ये टूट जाएगा और टुकड़ों में हो जाता है। तो ये उबलने में लगभग पंद्रह मिनट लगता है। घड़ी से अगर आप देखेंगे तो पंद्रह मिनट लगेगा आपको। और यहाँ पे आप एक बार चेक भी कर लीजिए, मैंने यहाँ पे आपको चाकू से कट करके दिखाया। अगर ये उबल जाता है तो कट हो जाएगा और सॉफ्ट हो जाएगा। और उसके बाद उबलने के बाद इसको हमें पानी को ड्रेन कर देना है तुरंत और उसके बाद इसके ऊपर ठंडा पानी डाल देना है ताकि जो कुकिंग प्रोसेस है वो रुक जाए। अगर आपने इसको धोया नहीं ठंडे पानी से तो फिर ये आपस में चिपक जाता है। इसको धोने के बाद आप इसमें थोड़ा सा हाथ में ऑयल लगा के इसके ऊपर लगा दीजिए और उसके बाद चलिए हम नेक्स्ट प्रोसेस में चलते हैं। अब इसके लिए हम सब्जी तैयार करेंगे। यहाँ पे मैंने प्याज, गोभी और शिमला मिर्च और गाजर लिया है। इसको हमें छोटे-छोटे टुकड़ों में कट कर लिया। अगर आप ये सारी चीज़ें डाल के बनाते हैं white sauce pasta तो बहुत ज़्यादा बहुत ज़्यादा टेस्टी बनेगा। तो मैं आपको दिखा रही हूँ कि ऐसे छोटे-छोटे टुकड़ों में आपको कट कर लेना है। बारीक बारीक जितना आप बारीक काटेंगे उतना अच्छा है। और उसके बाद इनको हम अच्छे से भून लेंगे। तो देखिए यहाँ पे मैं कट कर लेती हूँ। यहाँ पे पूरा मैंने कट कर लिया, आपको दिखा दिया मैंने। और उसके बाद हम कढ़ाई लेंगे, दूसरी कढ़ाई लेंगे, उसमें हम ऑयल गरम करेंगे। फिर मैंने यहाँ पे हरी मिर्च और लहसुन डाला है। इसका जो फ्लेवर है वो बहुत अमेजिंग आता है। तो पहले आप इसको अच्छे से इसका कलर चेंज होने तक भून लीजिए। उसके बाद आप जो है इसके अंदर डालिए प्याज। प्याज को भी हमें कलर होने तक इसको भून लेना है। उसके बाद इसके अंदर हमें जो है जिंजर गार्लिक का पेस्ट डालना। आप चाहें तो यहाँ पे ग्रेट करके भी डाल सकते हैं और आप चाहें तो ऐसे डाल सकते हैं। डालने के बाद यहाँ पे जितनी सब्जियाँ हमने कट करके रखी थी वो सारी सब्जियाँ हम डाल देंगे और इसको सौते कर लेंगे लगभग दो से चार मिनट तक। बहुत ज़्यादा इसको नहीं पकाना है, ऐसे ही इसको क्रंची रखना है। तो हमारी ये जो सब्ज़ी है वो बस यहाँ पे देखिए ये अच्छे से हो चुकी है और बस इस स्टेज पे हमें गैस को बंद करना है और नेक्स्ट प्रोसेस में चलना है।
वाइट सॉस बनाने के लिए सबसे पहले हमने यहाँ पे एक मोटी तली की हमने कढ़ाई ली है। कढ़ाई थोड़ा भारी होना चाहिए, नहीं तो क्योंकि जो सॉस होती है वो थोड़ी चिपकती है। यहाँ पे मैंने एक चम्मच के करीब मैंने यहाँ पे रिफाइंड ऑयल लिया है और उसके बाद इसके हमने डाला है इसमें मक्खन। तो यहाँ पे जो हमने रिफाइंड का यूज़ इसलिए किया है क्योंकि अगर हम डायरेक्ट मक्खन को डालते हैं तो मक्खन जलने लगता है। तो यहाँ पे जो है आप जब भी कभी मक्खन का यूज़ करें तो थोड़ा सा रिफाइंड ऑयल पहले से आप डाल दें तो जो आपका बटर है वो कभी जलेगा नहीं। अब यहाँ पर हम जो है एक बड़ा चम्मच भर के हम यहाँ पे लेंगे ऑल पर्पस फ्लोर मैदा। और मैदे को हमें बटर के अंदर अच्छे से भुनना है तब तक जब तक इसका कलर चेंज नहीं हो जाए। अगर आपको क्वांटिटी ज़्यादा बनानी है, मैं लगभग चार से पाँच लोगों के लिए बना रही हूँ। अगर आप ज़्यादा बनाना चाहते हैं तो दोनों मात्रा आप बढ़ा सकते हैं। तो यहाँ पे देखिए अच्छे से कलर चेंज हो चुका है। जब ये अच्छे से भून जाएगा मैदा, उसके बाद हम जो है दूध का यूज़ करेंगे। जो वाइट सॉस होती है उसको हम मिल्क से बनाते हैं। तो यहाँ पे हम देखिए ये अच्छे से भून चुका है। अब हम यहाँ पे नॉर्मल टेम्परेचर का मिल्क धीरे धीरे डालेंगे ताकि लम्स ना पड़े। आपको थोड़ा थोड़ा करके डालना है, एक साथ नहीं डालना है, नहीं तो फिर वो लम्स आ जाएँगे। तो यहाँ पे देखिए मैं इसको आ, कर रही हूँ। आप चाहे तो चमचे से भी कर सकते हैं, आपके पास जो चीज़ हो उससे कर सकते हैं या इससे भी कर सकते हैं। तो यहाँ पे देखिए ये अच्छे से हो गया है, लम्स फ्री इसको अच्छे से करके लम्स फ्री हम कर देंगे। और इसमें जो है ना इसको चलाते हुए कंटिन्यू चलाते हुए आपको इसको पकाना है, नहीं तो क्योंकि ये मैदा होती है तो नीचे चिपकती है, लगती है, तो इस बात का हमें ध्यान देना है और तभी हमारी जो सॉस है वो अच्छी बन के रेडी होगी। जितने आराम से आप इसको छोड़ना नहीं है, धीरे धीरे इसको हिलाते ही रहना है, तो फिर ये सॉस बन के अच्छी सी रेडी हो जाएगी। इसको बनाना बहुत आसान होता है, लेकिन बहुत सारे लोगों को बहुत सारा डाउट होता है कि कैसे बनता है ये white sauce pasta की जो सॉस होती है। लेकिन आप इसको घर पे बहुत आसानी से बना सकते हैं। ये दो तरीके से बनाई जाती है। एक तरीका जो ये है वो मैं आपको बता रही हूँ, दूसरा तरीका है अगर आप लोग कमेंट करेंगे तो मैं वो भी बता दूँगी, वो और भी इजी होती है। तो वो मेयोनीज़ के हेल्प से बनाई जाती है। अब यहाँ पे हम स्वाद के अनुसार थोड़ा सा यहाँ पे टेस्ट को मैनेज करने के लिए यहाँ पे डालेंगे शुगर, क्योंकि इससे जो जो इसका टेस्ट है वो काफ़ी अच्छा हो जाता है। यहाँ पे मैंने डाला साल्ट। साल्ट यहाँ पे आपको थोड़ा कलर आपको रेड लगेगा, पिंक कलर लगेगा, क्योंकि मैं यहाँ पे सेंधा नमक का ही अपने खाने में यूज करती हूँ और यही यूज करना चाहिए क्योंकि आजकल इतनी सारी बीमारियाँ सब हो रही हैं, बीपी प्रॉब्लम। तो आप अगर अपने घर में पिंक साल्ट का यूज करें तो बहुत अच्छा है खाने में। तो मैं पूरे होल अपने जितना भी हम बनाते हैं खाना सब में मैं पिंक साल्ट का ही यूज करती हूँ। तो इसके बाद देखिए यहाँ पे हम इसको अच्छे से कर लेंगे। उसके बाद हम इसकी जो वेजिटेबल्स हम तैयार करके रखे हैं वो हम इसके अंदर डाल देंगे। फिर ये जो हमारी सॉस है वो रेडी हो जाएगी। पूरी रेसिपी जो है मैं अगले वीडियो में दूंगी। यहाँ पे सिर्फ मैं आपको वाइट सॉस बताना आ, बता रही हूँ बनाना। तो बस अब इस ये हमको डालने के बाद थोड़ी देर और पकाना है और हमारी जो सॉस है
वो रेडी हो चुकी है। यहाँ पे हम ब्लैक पेपर डालेंगे और आप चाहें तो अगर आपको पसंद है तो चिली फ्लेक्स और इनो भी आप यहाँ पे डाल सकते हैं। मेरे बच्चों को नहीं पसंद है इसलिए मैंने नहीं डाला है यहाँ पे। आप यहाँ पे चीज़ भी डाल सकते हैं तो और उससे क्या होता है कि थोड़ा सा और अच्छा सा टेस्ट आता है। तो मेरे पास अभी अवेलेबल नहीं था इसलिए मैंने नहीं डाला है। अभी हमारी जो सॉस है वो रेडी हो चुकी है। अब हम इसके अंदर जो हमने बॉयल करके पास्ता रखा था वो मैं डाल दूँगी और एक से दो मिनट इसको पकने दूँगी ताकि इसके अंदर अच्छे से जो सॉस है वाइट सॉस वो अब्जॉर्ब हो जाए। तो इस तरीके से अगर आप बनाएंगे white sauce pasta तो बहुत बहुत ज़्यादा टेस्टी बनेगा। और अगर आपने एक बार बना लिया तो हर बार इसी से बना तरह से बना के आप खाएंगे। बच्चों को, बड़ों को, सभी को पसंद आएगा और बहुत ज़्यादा ही टेस्टी बनता है। तो एक बार ज़रूर बनाएं और कमेंट में मुझे ज़रूर बताइएगा कि आपका जो पास्ता है वो कैसा बना। थोड़ा सा वीडियो लंबी है लेकिन आपको अच्छे तरीके से मुझे बताना था इसलिए वीडियो थोड़ी लंबी हो गई है। तो वीडियो पूरा देखें, स्किप नहीं करें। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो अपने फ्रेंड्स फैमिली में ज़रूर शेयर करें और चैनल पर नए हैं तो ज़रूर सब्सक्राइब कर लें ताकि आपको ऐसी अच्छी अच्छी वीडियो देखने को आगे भी मिलती रहेगी। तो यहाँ पे मैंने एक प्लेट में इसे सर्व कर लिया है और हमारे यहाँ सब ने बहुत इंजॉय किया। मिलती हूँ अपने एक और अगली वीडियो के साथ, तब तक आप अपना बेहद ख्याल रखें। Thanks for watching my video. Thank you, bye bye.